असलाम अलेकुम आज मैं बना रहे हूँ स्टिकी सैसमे चिकन इसको बनाने के लिए मैंने जो चीजें ली हैं उन में हैं बनलेस चिकन 1 kg अल पर्प्रस फ्लावर यानि के मैदा हाफ अकप कॉर्न फ्लावर वन कप केचप हाफ कप हनी हाफ कप चिली गालिक सास हाफ कप लेमन हाफ सोया सॉस 2 तेबल स्पून विनिगर 2 तेबल स्पून ओयल 2 तेबल स्पून चिली फ्लेक्स 2 तेबल स्पून ब्लाक पेपर 2 तेबल स्पून सॉल्ट 1 तेबल स्पून सेसमे सीद्स एंड स्प्रिंग ओन्यन फॉर स्प्रिंग को चले रेस्पी स्टार्ट करते हैं बिसमिला कर लिया था पहले, अब इसके अंदर मैं एड करूँगी, salt, 1 tablespoon, 1 tablespoon black pepper, and 1 tablespoon chili flakes, अब इसके अंदर चिकन जो के मैंने बोनलेस किया हुआ है पहले से, उसको उसके क्यूब्स में इसमें डाल दूँगा, कर दूँए पाज करेंुआ हाँ है,कि अरजती、 इसमेर नॉट्स वों है, इन सारी चीजों को मैं अच्छे तरीक से मिक्स कर लोगी, कर से एठ आ, हरे न य्यह पलंज़ा है, हरा है, हरो चल है, कर यृह, स कर सकत, अब मैं एक और बाउल में वन कप कौन फ्लार डालूँगी यह मैंने माइयर करके वन कप लिये है और इसमें मैं एड़ करूंगी हाफ अकब अल परपर्पस लावर यानि के मैदा इसमें दोनों चीजों को मैं मिक्स कर लोगी अब मैंने चिकन के अंदर टुटेबल स्पून एक्स्टर वर्जिन ओलिव ओल डाला है आप दूसरा ओयल भी डाल सकते हैं कोई साभी आप ओयल को लगाने से यह सारे कोटिंग इसक्यां पर अच्छी तरीके से लग जाएगी अब मैंने जो मैदे और कॉन फ्लावर को मिक्स करके रखा था उसको मैं वो जो चिकन मैंने बनाया है उसके अंदर मैं इस तरीके से इसकी कोटिंग कर लोगी जो चिकन मैंने एग ओयल और बाकी स्पाइसेस डाल के रखा वा था उसको मैं इसके अंदर इस तरीके से कोट कर रही हूं मैंदे और कॉन फ्लावर के साथ अब मैं सारे चिकन को इसी तरह कोट कर लूँगी अब मैं सारे चिकन को इसी तरह कोट कर लूँगी अब मैंने एक पैन लिया है उसके अंदर मैं आल डालूँगी और गरम होने के बाद मैं जो मैंने चिकन बनाया है कोटिंग वाला उसको मैं फ्राइ करती जाओंगी इसको थोड़ा थोड़ा ग्याप के साथ अगर रखा जाए तो यह सही तरीका इसकी कोटिंग रहती है इसके उपर और सारा ही मैं एक दवर ट्राइ नहीं करूंगी बरके दो हिस्सों में करूंगी अब या इस्ता इस्ता चिकन कर रहा है इसकी कोटिंग का भी कलर आइस्ता इस्ता डाक हो रहा है अब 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 या चुरू में आच तेज रखी वी थी उसके बाद मेने रहें अब या चुकर दी आपके चिकन अची तेर किसे गल जाए यहां पर चिकन बन चुका है अब मैंने दूसरा पैन लिया है उसके अंदर अब मैं पानी डालूंगी हाफ हाफ कप पॉटर था यह अब इसमें मैंने चिली फ्लेक्स टाह ली हैं सॉल्ट एंड ब्लैक पैपर पन टेबल स्पून यह सारी चीज़े हैं अब इसके अंदर मैं डाल रही हूं कैचप, 1 Inc. 7 मैं रहां रहा हुँ हाँ रावाव गाफ कभ्योप, half a cup रणी चली garlic sauce half a cup honey हनी का टेस्टिस में बहुत अच्छा आता है लेमन जूस यह हाफ लेमन जूस था हाफ लेमन को कट करके मैं इसमें जूस निकाल दिया था अब मैं इसके अन्दर आइड करोंगी टू टेबल स्पून ऑफ स्टेशस त्योफ फो अफ वीनिगर ज्क यानिके सिट का इन सारी चीजों को मैं अच्छ तरिके से यहां पर बना लूँगी फिर मैं इसके अंदर आड़ करूंगी कॉन फ्लॉर को थोड़ा सा पानी के अंदर मिक्स करके इसकी वज़ा से यह थोड़ा सा थिक हो जाएगा तेजी से मैं चलाती रहूंगी अब यह अच्छी तरीके से यहां पर बन चुकी है अब मैं इसके अंदर बनावा चिकन जो है वह डाल दूँगी जिस चिकन को फ्राइ किया था मने अब मैं इसको इसको इसके अंदर सारे सास को लगा दूँगी कि यहां पर मैंने आंच को हलका रखा हुए अच्छी तरीके से चिकन के से उपर लग गई है अब मैं यहां पर अब मैं इसको दस मिनट के लिए दम पर रख दूँगी ताकर यह अच्छी देखे से बन जाए फिर मैं डिश आउट करूँगी यह ती मेरी आज की रेसिपी श्टिकी सेसमे चिकन की अब यह जोड़े पर दूब दूब यह जोड़े की आप पर दूब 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 दू ट्राइब करें बहुती टेस्टी बनती है मेरी चैनल को जूर सब्सक्राइब कीजेगा और मेरी वीडियो को लाइक भी कीजेगा थैंक्स पर वाचिंग अलाहाफेज